मेश व्यवसाइक शेत्र में उच्छदिकारियों के साथ आवश्यक विश्यों पर चर्चा होगी आपके किसी परियोजना को सरकारी लाब राप्त होने की सम्धावना है कारियाले से जुड़े कारे के लिए प्रवास के भी योग हैं व्रिशब गणेश ची कहते हैं कि आज का दिन मिश्रुफ फलदाई रहेगा व्यापारी अपने व्यापार में धन लगा कर नए कारे का प्रारंब कर सकेंगे और भविश्य के लिए योजना भी बना पाएंगे विदेश कमन की सम्भावना भी है मिथुन गणेश ची चेतावनी देते हुए बताते हैं कि गुस्से की भावना आपको हानी पहुंचा सकती है विमार व्यक्ती नई चिकित्सा या उप्रेशन ना कराए बदनामी राभू इसका ध्यान रखें कम बोल कर वाद विवाद या मन मुटाब दूर कर सकेंगे कर संबीदन शीलता और प्रेम की भावनाओं से हरा भरामन आज विप्रीत लिंग्य पात्रों की तरफ अधिक आकर्शित होगा वैभवी मौज शोग की वस्तुए नई वस्त्राभूशन तथा वाहन वगेरा की खरीदारी होगी सिंग गणेशी कहते हैं कि उदासी मुरत्ती और संदेही की भावना आपके मन को बेचैन बनाएंगे दैनेक कार्य विलम से पूरे होगे परिश्रम तो अधिक करेंगे परंतु फल कम मिलेगा नौकरी में संभल कर रहें कन्या आज का दिन चंता और उद्वेक से परिपूर होगा पेट की गड़बडी से स्वास्थे खराप होगा विद्यार्तियों की पढ़ाई में अवरोद आएगा अचानक धन खर्चाएगा बौधिक चच्चाएं और समझोते में असफलता मिलेगी गड़ेश जी आज के दिन साफथान रहने की चेतावनी देते हैं विचारों की भरमार आपको मांसिक रूप से स्वस्थ बनाएगी माता और स्त्रीवर्ग संबंदित चंता सताएगी आज के दिन यातरा स्थगित रखें आज आपके लिए लाबदाई दिन है ऐसा गड़ेश जी कहते हैं आज आर्थिक लाब होने के साथ साथ भाग्य में भी लाब होगा स्नेही जनों के साथ संबंदों में प्रेम की अधित्ता रहेगी धनू प्रेशी सावधान करते हुए कहते हैं कि परिवार जनों के साथ होने वाली गलत फहमी से बचें व्यर्थ में धन खर्च होगा मानसिक उचार और दुविदा के कारण महतोपूर्ण नेन नहीं ले सकेंगे कारियों में निर्धारित सफलता नहीं प्राप्त कर सकेंगे मकर ईश्वर भक्ती और पूजा पाट से आज के दिन का श्री कडेश कहें परिवार में मंगल कारी वातावरन रहेगा दोस्तों और सगे संबंधियों की तरब से भेट उपहार मिलने से आनंद अनुभव करेंगे कुम पैसे के लेन दिन या जमानत आपको फसान आदे इसका ध्यान रखने के लिए कनेशी कहते हैं एक आगरता का आभाव मानसिक अस्वस्तता बढ़ाएका स्वस्तिके संबंध में प्रश्न खड़े हुँगे मी समाच में अग्रिमस्थान प्राप्त कर सकेंगे समाचिक कार्यों में भाग लेने जाना होगा बुजुर्गों और मित्रों का सहय योग मिलेगा मित्र मंदल में नए मित्र जुडेंगे नौकरी और व्यवसाय में आयवरधी का योग है